India में यूजुअली ये बोला जाता है कि अगर आप कोई रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी लॉन्च स्टेज पे खरीदोगे तो जब तक वो प्रॉपर्टी रेडी होगी तब तक आपको एक बहुत बढ़िया Capital Appreciation मिल जाएगा। अब रेरा आने के पहले तो लोग ये क्लेम करते थे कि real estate में आपको two x three x return मिल जाएगा। तब बेसिकली प्रॉपर्टी बनने में भी उस टाइम पे सात से नौ साल लगते थे। आज रेरा आने के बाद डेवलपर्स और ब्रोकर्स थोड़े से रियलिस्टिक हो गए हैं और वो ये क्लेम करते हैं कि आपकी जब तक ये प्रॉपर्टी अगले तीन से पाँच साल में रेडी होगी तब तक आपको ये thirty to forty percent capital appreciation मिल जाएगा। बट क्या एक रेसिडेंशियल real estate प्रॉपर्टी में सच में thirty to forty percent capital appreciation मिलता है, या फिर ये एक सिर्फ आई वॉश है और एक मार्केटिंग करने का तरीका? आज हम इसी टॉपिक को एक्सप्लोर करेंगे but with proper data points. तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि एक प्रोडक्ट का प्राइस डिसाइड कैसे होता है। उसके लिए हमको ये जानना पड़ेगा कि उसके कॉस्ट में क्या-क्या फैक्टर्स हैं। तो एक प्रोजेक्ट के कॉस्ट में चार चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। सबसे पहला कॉस्ट ऑफ लैंड, दूसरा कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन, तीसरा cost of funding. Cost of funding मतलब लैंड खरीदने के लिए, कंस्ट्रक्ट करने के लिए डेवलपर सारे पैसे अपनी जेब से तो देगा नहीं, उसे कहीं ना कहीं से फंड्स अरेंज करने पड़ेंगे, या तो बैंक से या फिर ओपन मार्केट से। तो ये जो भी वो फंड्स लेगा उसके ऊपर एक अठारह परसेंट से चौबीस परसेंट का इंटरेस्ट पड़ता है, तो ये कॉस्ट भी उसको फैक्टर इन करनी पड़ेगी। तो मतलब land, construction, cost of funding plus उसकी खुद की प्रॉफिटेबिलिटी, ये चारों पॉइंट्स को जोड़ के बनता है एक प्रोजेक्ट का प्राइस। अब ये प्राइस वो लोगों से लेगा कैसे, उसके लिए वो बनाता है payment plans. तो यूजुअली real estate में आपको दो टाइप के payment plan मिलेंगे। एक होता है डाउन पेमेंट, मतलब आप मेरे को मैक्सिमम पैसा आज दे दो और थोड़ा सा पैसा at the time of possession देना। दूसरा है construction link plan. Construction link plan जो प्रिमिटिव प्लान होता था एक हिस्टोरिकल, वो था कि जैसे जैसे मेरी कंस्ट्रक्शन बढ़ेगी वैसे वैसे मैं आपसे पैसे लूँगा। मतलब प्लिंथ स्टेज पे बीस परसेंट लूँगा, फिफ्थ फ्लोर का स्लैब हो गया तो दस परसेंट, टेंथ फ्लोर का स्लैब हो गया तो दस परसेंट, ओसी अप्लाई किया तो बीस परसेंट। इस तरीके से पूरे कंस्ट्रक्शन की स्टेजेस में वो पेमेंट डिवाइडेड होती थी। अब डेवलपर्स ने इस construction link plan के अलग अलग वेरिएशन बना दिए, मतलब thirty forty thirty, twenty five into four, twenty into five, twenty eighty, ten ninety, five ninety five. ये कुछ नहीं बट construction link plan के अलग अलग वेरिएशंस हैं। हाँ, इनमें पहले एक सबवेंशन प्लान भी हुआ करता था जिस पे आज की डेट में एक बैन लग चुका है, लेकिन हाँ उसको अभी भी डेवलपर्स यूज़ कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं वो एक सेपरेट टॉपिक है, उस पर हम सेपरेटली डिस्कस करेंगे। बट आज के डिस्कशन के लिए हम इसमें से तीन चीज़ें लेते हैं। पहला लेते हैं एक down payment plan, दूसरा लेते हैं एक ट्रेडिशनल construction link plan और तीसरा हम लेते हैं एक टेन नाइन्टी का प्लान, और डेटा पॉइंट्स के साथ में इन तीनों को कंपेयर करते हैं। तो सबसे पहले let's look at the construction link plan. अब डेवलपर क्या करेगा, डेवलपर बोलेगा कि मेरा बेस प्राइस एक्स है, तो इस केस में अज्यूम करते हैं कि बेस प्राइस उसका दस हज़ार रुपये है।
उसके ऊपर अदर चार्जेस आते हैं। अदर चार्जेस मतलब कौन से? सबसे पहले आएगा आपका PLC, EDC, IDC, club membership, car parking, power backup, IFMS। अब यूजुअली इसमें से कुछ चार्जेस कुछ स्टेट्स में अलग से लेना अलाउड नहीं है, जैसे महाराष्ट्र में आप कार पार्किंग हो गया या क्लब मेंबरशिप के चार्जेस अलग से नहीं लिए जाते, बट वो बेस प्राइस के अंदर ही एडजस्ट हो जाते हैं या फिर कहीं ना कहीं अदर चार्जेस के अंदर उसको एडजस्ट कर दिया जाता है। बट अगर आप अदर चार्जेस का टोटल सम करोगे तो वो रफली बेस प्राइस का 10 से 15% निकल के आएगा। आज के केस के लिए हम उसको 10% अज्यूम करते हैं। तो दस हज़ार रुपये का मेरा बेस रेट था, अदर चार्जेस मिला के ये बन गया मेरा ग्यारह हज़ार रुपये। अब इसके ऊपर मुझे पाँच परसेंट का जीएसटी भी देना पड़ेगा, जो डेवलपर सबसे आखिरी में बताता है। क्यों? क्योंकि लोग ये बोलते हैं कि ये पैसे मुझे तो मिलने ही नहीं वाले, ये तो सरकार के पैसे हैं, इसको तो हम वैसे कोई भी अवॉइड नहीं कर सकता। बट अगर मैं इसमें जीएसटी का कॉस्ट भी ऐड कर दूं तो मेरा टोटल प्राइस बन जाता है कहीं पे साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये का। यही अगर मैं डेवलपर को बोलूँ कि मैं अपफ्रंट आपको बहुत ज़्यादा पैसे देने के लिए तैयार हूँ, तो डेवलपर का कॉस्ट ऑफ फंडिंग थोड़ा सा कम हो जाएगा, उसको मार्केट से उतने ही लोन थोड़ा सा कम लेना पड़ेगा, उसकी सेविंग हो रही है अठारह से चौबीस परसेंट की। बट वो आपको क्या डिस्काउंट देगा? Usually between ten to fifteen percent. अगर आप पुशी हो तो पंद्रह सोलह परसेंट भी मिल जाता है, बट यूजुअली दस परसेंट के आसपास डिस्काउंट होता है। अगर मैं इसको दस परसेंट का डिस्काउंट पकड़ूँ तो ये डिस्काउंट मेरे को टोटल वैल्यू पे नहीं मिलेगा, मुझे सिर्फ बेस प्राइस पे मिलेगा। तो मेरा बेस प्राइस दस हज़ार की जगह पे नौ हज़ार रुपये हो गया, बाकी हज़ार रुपये के अदर चार्जेस सेम रहे, जीएसटी मिला के मेरा आ गया रेट दस हज़ार पाँच सौ रुपये का। यही अगर मुझे कोई और इंटरेस्टिंग payment plan चाहिए और अगर मैं उससे टेन नाइन्टी का प्लान लूँ तो मतलब डेवलपर को उतने ज़्यादा पैसे मार्केट से उठाने पड़ेंगे, क्योंकि मेरे पैसे तो उसको लेट मिल रहे हैं, तो that means उसका कॉस्ट ऑफ फंडिंग बढ़ जाएगा। तो वो आपको टेन नाइन्टी के प्लान में एक एडिशनल दस से पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा चार्ज करेगा। तो इस केस में again we'll take at ten percent. तो मेरा बेस रेट दस हज़ार की जगह पे अब ग्यारह हज़ार रुपये का हो गया, अदर चार्जेस इंक्लूड करके बारह हज़ार रुपये, पाँच परसेंट जी एस टी मिला के ये बन गया बारह हज़ार छः सौ रुपये। अब this is where it becomes very very interesting. तो जब डेवलपर अपना एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करता है मार्केट में, तब वो हमेशा अपना लोएस्ट प्राइस ही डिस्क्लोज करता है, वो भी सिर्फ base price, all in price नहीं। तो वो मार्केटिंग कैसे करेंगे? New product launched at nine thousand rupees per square feet. अब जब आप उनकी साइट पे पहुंचोगे तब बात होगी अदर चार्जेस क्या क्या हैं, टोटल कॉस्ट क्या आ रहा है और ये बॉक्स प्राइस क्या बनेगा। जब ये प्रोडक्ट रेडी हो जाता है तब वो कैसे मार्केट करते हैं? Twelve thousand six hundred rupees all inclusive price for a ready project. तो अब ये डिफरेंस कितना हो गया? तीन हज़ार छः सौ रुपये का। तीन हज़ार छः सौ रुपये divided by nine thousand rupees is forty percent of capital appreciation, and that is what they market it to you कि हमारे प्रोजेक्ट ने पिछले चार साल में चालीस परसेंट Capital Appreciation हुआ है।
अगर यही मार्केट बहुत अच्छी चल रही है, काफ़ी तेज़ी है और उस पर्टिकुलर लोकेशन पे प्राइसेस बहुत ड्रास्टिकली बढ़ रहे हैं, तो डेवलपर ये भी कर देता है कभी कभी बारह हज़ार छः सौ रुपये plus other charges, other charges को आपको वो थोड़ा सा डिस्काउंट करके घूम फिर के बारह हज़ार छः सौ रुपये पे ही प्रोडक्ट दे देगा। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं चल रही है तो बारह हज़ार छः सौ रुपये ऑल इन प्राइस, उस पर थोड़ा सा डिस्काउंट करके वो कहीं ना कहीं वही साढ़े ग्यारह हज़ार बारह हज़ार रुपये पर आपको प्रोडक्ट दे देगा। तो मतलब कहीं ना कहीं वो जो Capital Appreciation की स्टोरी है वो आपको दिखेगी कि थर्टी परसेंट से फोर्टी परसेंट के बीच में इस प्रोडक्ट ने Capital Appreciation दिया है। बट क्या इन रियलिटी ये सच है? Then the answer is yes and no both. ये सिर्फ एक मार्केटिंग स्ट्रैटेजी है जिसको अलग तरीके से पोर्ट्रे किया जाता है। हाँ, तो नटशेल में स्टोरी ये है कि आप उसको अंडर कंस्ट्रक्शन में लॉन्च स्टेज पे ख़रीदो या फिर वो प्रोडक्ट को रेडी टू मूव इन खरीदो, मोटा मोटा हिसाब आपको सेम ही पड़ेगा, उन्नीस बीस का फ़र्क होगा। अगर आप डाउन पेमेंट पे उसको खरीद रहे हो सारे पैसे अपफ्रंट देके, तो अगर आपने वो real estate में इन्वेस्ट नहीं किए होते और बैंक में रखने की जगह किसी और स्टॉक मार्केट में या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किए होते तो शायद चार साल में आपको वही थर्टी फोर्टी परसेंट का Capital Appreciation आ गया होता। बट हाँ, स्टॉक मार्केट हमेशा ज़्यादा रिस्की है, real estate थोड़ा ज़्यादा सेफ है। स्टॉक मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, real estate उतना ज़्यादा वॉलेटाइल नहीं है। तो एनी डे real estate में अंडर कंस्ट्रक्शन में इन्वेस्ट करना एक अच्छा आइडिया है, लेकिन जब आप पूरे पैसे अपने तरफ से इन्वेस्ट कर रहे हो। अगर आप कोई स्पेसिफिक construction link plan ले रहे हो और फिर उस पर लोन ले रहे हो, या फिर और भी कोई इनोवेटिव टेन नाइन्टी ट्वेंटी एटी का प्लान ले रहे हो, तो आप ये समझ लीजिए कि आपको जो अंडर कंस्ट्रक्शन में कॉस्ट पड़ने वाली है वही सेम प्राइस पड़ेगा जब वो प्रोडक्ट रेडी हो जाएगा, राइट। एक प्रोजेक्ट का असली Capital Appreciation तब होता है जब उसके पोजीशन के एक साल से चार साल के बीच में। क्यों? क्योंकि पोजीशन आने के बाद एक साल के अंदर सारे लोग आके रहना शुरू कर दिए हैं, उसकी सारी एमिनिटीज़ फुल्ली फंक्शनल हो चुकी हैं। अभी जो भी टीदिंग इश्यूज थे स्टार्टिंग में वो डेवलपर ने रिजॉल्व कर दिए हैं, अगल बगल का सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपरली फंक्शनल हो चुका है। तो अब उस प्रोजेक्ट में हर किसी की इच्छा है कि हम जाके यहाँ पे रहना शुरू करें। That is where you will get the actual Capital Appreciation, that is after possession one to four years. But हाँ, अंडर कंस्ट्रक्शन के भी अपने फ़ायदे हैं, जैसे कि आपको अंडर कंस्ट्रक्शन में काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं जो रेडी टू मूव में यूजुअली नहीं मिलते, क्योंकि डेवलपर का पूरा फोकस होता है कि अपना सारा प्रोडक्ट अंडर कंस्ट्रक्शन में ही बेच दे, तो वहाँ पे ऑप्शंस बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि आप लोन लोगे या फिर कोई बहुत अट्रैक्टिव payment plan लोगे और आपको Capital Appreciation हो जाएगा बहुत ज़्यादा, तो सच्चाई में ना ही आपको कोई बहुत ज़्यादा ग्रेट प्रॉफिट होगा, ना ही ऐसा होगा कि आपको लाइफ में बहुत बड़ा लॉस हो गया अगर आपने लॉन्च फेज में प्रॉपर्टी नहीं खरीदी। तो nutshell, this is the entire story around Capital Appreciation in a residential real estate property, right? Uh, I hope this was helpful to all of you. And as usual, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिए, कमेंट्स में मेंशन कीजिए कि आपका अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी या रेडी टू मूव इन प्रॉपर्टी का क्या एक्सपीरियंस रहा है, प्लस और कौन से टॉपिक्स हैं जो आप देखना चाहते हैं हमारे थ्रू।
और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel, press the bell notification, क्योंकि मैं इसी तरीके से real estate पे बहुत ज़्यादा नॉलेज बेस्ड वीडियोस बनाता रहूँगा, right. And that's all for today. Signing off, I am Rohan Bhardwaj. Take care, have fun.